बॉलीबूर एक्ट्रेस रवीना टंडन को लेकर एक बहुत बड़ी खवर सामने आ रही है बीते दिन रवीना का एक वीडियो बारल हुआ था इसमें रवीना को धक्का मुकी करते हुए देखा जा रहा है दावा किया जा रहा था कि रवीना और उनके ड्राइवर ने तीन महिलाओं के साथ मारफिट की थी जिन में से एक 70 साल की बुजुर्ग महिला भी शामिल थी हाला कि बाद में सिसी टीवी फुटेज सामने आया था कि उन महिलाओं ने ही ड्राइबर पर चिलाना और लड़ना शुरू किया था रवीना सिर्फ ड्राइबर को बचाने के लिए बहस में शामिल हुई थी मिडिया रिपोर्ट्स के नुसार पिडित सक्स ने अपना नाम मुहम्मद बताया है मुहम्मद कहते हैं मैं बांदरा में रहता हूँ मेरी मा बहन और भान जी सब एक साथ एक रिस्ता देखने गए थे वहाँ से आ रहे थे रवीना टंडन के घर के पास से आ रहे थे तो उनके ड्राइवर ने मेरी मा के उपर काड़ी चड़ाई उसके बाद जब उसे कहा कि तुम क्या कर रहे हूँ तो उसने मेरी भान जी के साथ भी बदसलुकी की तूतू मेमे की और बहुत मारा आपको बतादी कि रवीना जहां आप तक इस मामले में किसी भी प्रकार से बयान देने से कत्रा रही थी वहें उन्होंने हाली में अपने एक्स एकाउंट पर एक पोश्ट साज़ा कर चुपी तोड़ी है अभिनेत्री ने एक बयान साज़ा किया है जिसमें पुलिस ने कहा कि उन पर जो शराब के नशे में महिलाओं के साथ दुरुबहवार और मार्पिट का आरोप लगा है वह जूटा है पुलिस का नुसार रवीना नशे में नहीं थी और उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है इस मुद्धे पर बॉलिवुड एक्टरेस और मंडी से बीजेपी लोग सभा परतियासी कंगना के भी प्रतिक्रिया आगी है कंगना रनावत ने इंस्टाग्राम स्टोरी पर लिखा रवीना टंडन जी के साथ जो कुछ भी हुआ वो बहुत ही चिंता जनक है अगर उस ग्रूप पे पांचे लोग और होते तो पीट पीट कर उनकी हात्या कर देती हम इस तरह के रोडरे जैसी घटनाओ की निंदा करते हैं उन लोगों को फटकार लगाई जानी चाहिए उन्हें इस तरह के हिंसक और दुरू बहवार से बचना चाहिए इसके बाद मुंबई पुलिस की तरफ से बयान जारी किया गया जिसमें कहा गया कि CCTV फुटेस को खंगाला गया है जिसमें साफ दिख रहा है कि रवीना ने किसी पर गाड़ी नहीं चड़ाई वो नशे में नहीं थी दोनों पक्ष के तरफ से कोई भी मामला अभी तक प्लेर लुटेस ये एंटार बेगं अरिए किwangए पार 483ज एंटी ही पर प्रम कहा पिए ये साब टांच finns है जो प्रमान अरिए र recoll被 में आफार है जादके एछी क करेंगए है ऑारा है